हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत करते हैं आप सभी लोगों का unacademy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। Unacademy Articulate पर मैं आपके बीच geography के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स के साथ एक एक करके आ रहा हूं, जिसमें geography के जितने इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं उनको हम discuss करते रहेंगे और धीरे-धीरे हर एक टॉपिक से संबंधित कॉन्सेप्ट्स को हम लोग इस सीरीज में कवर कर लेंगे। लास्ट क्लास में हम लोग ब्रह्मांड और ग्रहों की उत्पत्ति से संबंधित सिद्धांत पढ़ने की और समझने की कोशिश कर रहे थे। आज इसी क्रम में ब्रह्मांड और ग्रहों की उत्पत्ति से संबंधित सिद्धांत का दूसरा भाग लेकर के मैं आपके बीच में उपस्थित हुआ हूं। तो आइए समझते हैं। लास्ट क्लास में हमने आपको बताया था कि ग्रहों की उत्पत्ति से संबंधित जो सिद्धांत हैं उनमें दो, उन्हें दो वर्गों में बांटा जा सकता है, मतलब अद्वैतवादी सिद्धांत और द्वैतवादी सिद्धांत। अद्वैतवादी सिद्धांत का मतलब है कि ऐसे सिद्धांत जो एक ही तारे या एक ही आद्य पदार्थ को ग्रहों और सौर परिवार की उत्पत्ति का कारण मानते हैं, और द्वैतवादी सिद्धांत जो दो या अधिक पदार्थों या तारों को ग्रहों और सौर परिवार के उत्पत्ति का कारक मानते हैं। अद्वैतवादी संकल्पना में हमने कांट की संकल्पना को देखी थी और लाप्लास की संकल्पना को हमने समझी थी। और जहां तक द्वैतवादी संकल्पना की बात है तो इसमें हमें सबसे पहले ग्रहाणु परिकल्पना के बारे में समझना है। ग्रहाणु परिकल्पना जो कि चैम्बरलिन और मोल्टन महोदय ने प्रस्तुत करी है, चैम्बरलिन मोल्टन। इसी तरह से हमें ज्वारीय परिकल्पना के बारे में भी पढ़ना है जो कि जेम्स जीन्स ने प्रस्तुत करी और इसमें संशोधन किया था हैरोल्ड जेफरीज महोदय ने। हैरोल्ड जेफरीज महोदय ने इसमें संशोधन किया। इसी तरह से एक अगली संकल्पना जिसको द्वैतारक संकल्पना कहते हैं, इसको प्रस्तुत किया था रसल महोदय ने। और इसी तरह से एक धूल तारक परि-, परिकल्पना जिसे ऑटो स्मिट महोदय ने प्रस्तुत किया था।
और इसी क्रम में हम लोग हॉयल और लिटलटन महोदय के सिद्धांत को भी समझेंगे। हॉयल और लिटलटन, इतनी द्वैतवादी संकल्पनाओं का जिक्र हम लोग करेंगे इस पूरे पार्ट को समझने के लिए। मैं अब आप लोगों को बताऊं कि जो कुछ भी हम लोग पढ़ रहे हैं वो जीएस के हिसाब से पढ़ रहे हैं, तो जो मुख्य हमारा फोकस है वो जीएस है, इसीलिए हम बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, हम उतनी ही बातें करेंगे जितना हमारे लिए जरूरी है जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से। हालांकि ये जो एक्सप्लेनेशन है ये ऑप्शनल के लिए भी उतना ही महत्वपूर्ण है, मतलब इसमें कंटेंट इतना रहेगा कि जीएस और ऑप्शनल दोनों के लिए हमारे लिए पर्याप्त हो, अनावश्यक विस्तार नहीं दिया जाएगा। आज की इस सेशन में हम द्वैतवादी संकल्पना को समझने की कोशिश करते हैं। द्वैतवादी संकल्पना, जिसमें मैंने आपको बताया कि ये संकल्पना जो है ये ग्रहों और सौर परिवार के निर्माण के लिए दो तारों, दो तारों की भूमिका को स्वीकार करती है, इसीलिए इसको द्वैतवादी संकल्पना कहा गया। इसमें सबसे महत्वपूर्ण एक संकल्पना आती है ग्रहाणु परिकल्पना। इसको चैम्बरलिन और मोल्टन महोदय ने प्रस्तुत किया था और इनका मानना था कि आदिकाल में जो हमारा ब्रह्मांड था इसमें दो तारे थे, एक हमारा सूर्य और एक दूसरा तारा जो एक निश्चित पथ पर गति कर रहा था, अपने एक निश्चित पथ पर गति कर रहा था, जो काफी बृहद और विशाल आकार का एक तारा था जो अपने एक निश्चित पथ पर गति करते हुए गुजर रहा था। इस तरह से ये दो तारे ब्रह्मांड में मौजूद थे। इसमें जो दूसरा तारा था, जब वो गति करते हुए जब सूर्य के कुछ पास पहुंचा, तो सूर्य के पास पहुंचने पर अब इस तारे की आकर्षण शक्ति सूर्य पर लगी, तो सूर्य के बाहरी भाग से कुछ छोटे-छोटे ग्रहाणु अलग हो गए। इस तरह से कुछ छोटे-छोटे अणु अलग हो गए आकर्षण शक्ति से, और यही जो छोटे-छोटे अणु अलग हुए इन्हें ग्रहाणु की संज्ञा दी गई, ग्रहाणु। और यही ग्रहाणु जो थे ये बाद में कालांतर में सम्मिलित होकर के, सम्मिलित होकर के या एकीकृत होकर के ग्रहों में बदल गए।
ग्रहों में परिवर्तित हो गए। इस तरह से ग्रहाणु परिकल्पना ये मानती है कि आदिकाल में ब्रह्मांड में दो तारे थे, एक सूर्य और एक दूसरा तारा। जब वो गति करते हुए अपने पथ पर सूर्य के पास से गुजरा है तो उस क्रम में सूर्य से कई सारे ग्रहाणु अलग हो गए और ये ग्रहाणु सम्मिलित होकर के ग्रहों में परिवर्तित हो गए। और बाद में जो बचा हुआ भाग था, ग्रहाणुओं को के अलग होने के बाद जो बचा हुआ भाग था इस आद्य तारे का, इसी को आज का हम सूर्य मानते हैं। जो आज का सूर्य है, ये ग्रहाणुओं के अलग होने के बाद जो बचा हुआ जो अवशिष्ट भाग है तारे का, वही सूर्य है, आज का सूर्य है। इस प्रकार से ये परिकल्पना अपनी बात को रखती है। लेकिन हम इस बात को समझ सकते हैं कि ये जो परिकल्पनाएं हैं बहुत प्रारंभिक परिकल्पनाएं हैं और निश्चित रूप से समय के साथ इन परिकल्पनाओं की कई सारी सीमाएं भी सामने आई, क्योंकि ये जो ग्रहाणु परिकल्पना थी जो चैम्बरलिन मोल्टन महोदय ने प्रस्तुत किया था, तो चैम्बरलिन मोल्टन की परिकल्पना जो थी ये 1905 में प्रस्तुत की गई थी। तो निश्चित रूप से वैज्ञानिक खोजों के बाद इसमें इस परिकल्पना की सीमाओं का सामने आना स्वाभाविक था। बहुत सारी सीमाएं, बहुत सारी कमियां इस परिकल्पना में नजर आई समय के साथ। जैसे ये कहा गया कि जब ग्रहों का निर्माण अलग-अलग हुआ तो सभी एक निश्चित पद्धति से घूर्णन और परिक्रमण कैसे करते हैं, कैसे करते हैं जो एक ही निश्चित पद्धति से उनका घूर्णन और परिक्रमण हो रहा है। इसके अलावा जब बहुत सारे ग्रहाणु अलग हुए थे तो उनके समूहन से नौ ग्रह ही क्यों बने, केवल नौ ग्रहों की रचना क्यों हुई। इसके अलावा जो अन्य बात या अन्य आक्षेप इस परिकल्पना पर लगाया गया कि ग्रहों की रचना ग्रहाणुओं के समूहन से होने पर उनका कोणीय आवेग वर्तमान स्थिति के समान नहीं हो सकता। जो वर्तमान जो ग्रहों का कोणीय आवेग है, जो एंगुलर मोमेंटम है, वो ग्रहाणुओं के समूहन से अगर ग्रहों की रचना होती है तो ये संभव नहीं है। इस तरह से ये सारे आक्षेप, ये सारी बातें इस परिकल्पना के संदर्भ में की गई। तो इसके बाद इसी से कुछ मिलती जुलती सी एक अन्य परिकल्पना कालांतर में जेम्स और जीन्स महोदय के द्वारा प्रस्तुत की गई, उसकी भी बात हम करेंगे। मैं यहां पर ये बता दूं कि मैं उतनी ही बातों को बस शामिल करूंगा जितना हमें ध्यान में रखने की आवश्यकता है। अनावश्यक अगर इसको विस्तार दिया जाएगा तो इस परिकल्पना के विभिन्न पक्षों को सम्मिलित तो किया जा सकता है, इसका विस्तार हो सकता है, लेकिन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से उसकी उतनी उपयोगिता नहीं रहेगी। इसीलिए सिर्फ सीमित शब्दों में और बस उतनी ही चीजों को शामिल किया जा रहा है जितना हमारे लिए जरूरी है। अब इसके बाद अगली परिकल्पना का भी हम जिक्र करते हैं। ये भी इससे मिलती जुलती परिकल्पना है। ये है ज्वारीय परिकल्पना, अर्थात टाइडल हाइपोथेसिस, ज्वारीय परिकल्पना।
ये परिकल्पना जेम्स जीन्स महोदय के द्वारा प्रस्तुत की गई और जेम्स जीन्स महोदय ने इस परिकल्पना को 1919 में प्रस्तुत किया था। 1919 में इस परिकल्पना को प्रस्तुत किया था। बाद में इस परिकल्पना में एक संशोधन प्रस्तुत किया गया उन्नीस सौ उनतीस में हेराल्ड जेफरीज महोदय के द्वारा। हेराल्ड जेफरीज महोदय ने इस परिकल्पना को संशोधित किया। जेम्स जीन्स महोदय ने माना कि जब आदि ब्रह्मांड या आदिकालीन ब्रह्मांड में सूर्य एक तारा तो था ही, सूर्य के साथ साथ एक बहुत ही विशाल और एक बहुत बड़े द्रव्यमान का, बहुत सूर्य से कई गुना द्रव्यमान का तारा और मौजूद था और ये भी अपने पथ पर गति कर रहा था। जब ये गति करते हुए सूर्य के पास पहुंचा है तो इस तारे की ज्वारीय शक्ति से, इस तारे की ज्वारीय शक्ति के कारण, जो कि हर पिंड एक दूसरे पर लगाते हैं, ज्वारीय शक्ति के कारण सूर्य से एक फिलामेंट, कुछ पदार्थ निकले जो फिलामेंट के आकार में, जिनको माना गया कि शिगार का जो शेप होता है उस शिगार के शेप में यह फिलामेंट सूर्य से बाहर आ गया। ये जो फिलामेंट शिगार के शेप में बाहर आया, जेफरीज महोदय इसके लिए फिलामेंट शब्द का प्रयोग करते हैं। यहां पर इतनी बात ग्रहाणु परिकल्पना और ज्वारीय परिकल्पना में मिलती जुलती सी नजर आती है कि दोनों ये मानते हैं कि आदिकाल में दो तारे थे, एक सूर्य और एक उसके साथ और तारा था। लेकिन ग्रहाणु परिकल्पना कहती है कि आकर्षण शक्ति से ग्रहाणु ग्रहाणु अलग हुए, जबकि ज्वारीय परिकल्पना ये कहती है कि सूर्य से एक फिलामेंट अलग हुआ और यही फिलामेंट जो कि बहुत तप्त था, बहुत गर्म था, ये धीरे धीरे इसमें शीतलन होना शुरू हुआ, शीतलन हुआ। और जब शीतलन होने लगा तो ये धीरे धीरे शीतलन के कारण ये टूटने लगा, टूटने लगा और टूटने के क्रम में ये टूट करके या विखंडित होकर के ग्रहों में बदल गया। इससे ग्रहों की रचना हो गई, ग्रहों में बदल गया। तो इस तरह से ज्वारीय परिकल्पना जो ये मानती है कि सूर्य से एक अन्य तारे के कारण फिलामेंट अलग हुआ, उस फिलामेंट में, तप्त फिलामेंट में शीतलन हुआ, विखंडन हुआ, मतलब टूटा, और टूट करके उसी के जो कण थे समूहित होकर के ग्रहों में बदल गए। ये मान्यता जेम्स जीन्स महोदय की थी।
यहां पर मैं इस लाइन को पढ़ के भी सुना देता हूं कि सूर्य के साथ ब्रह्मांड में एक और विशाल तारा था जो घूर्णन करते हुए सूर्य की ओर बढ़ रहा था। इस तारे का द्रव्यमान सूर्य से बहुत अधिक था तथा निकट आते हुए इसके वायव्य ज्वारीय शक्ति वायव्य ज्वारीय शक्ति का प्रभाव सूर्य पर बढ़ता जा रहा था। इसी क्रम में एक विशाल फिलामेंट सूर्य से अलग हो गया जो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने लगा। अब ये जो फिलामेंट अलग हुआ था ये सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाना प्रारंभ कर दिया, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने लगा। अब इसके बाद क्या होता है, फिलामेंट में शीतलन होता है, संकुचन होता है और फिलामेंट से कई टुकड़े बदल गए बन जाते हैं और यही टुकड़े घनीभूत होकर ग्रहों में परिवर्तित हो जाते हैं। अब बात यह आई कि चलिए ग्रह तो बन गए, फिलामेंट के कारण ग्रह बन गए, तो फिर उपग्रह कैसे बने? तो ये जो फिलामेंट ये जो फिलामेंट जिसके शीतलन से नौ ग्रहों की रचना हुई थी, नौ ग्रह बने थे, इन ग्रहों पर सूर्य की ज्वारीय शक्ति काम करने लगी, सूर्य की ज्वारीय शक्ति काम करने लगी जो सूर्य के द्वारा लगाई जा रही थी। वो तारा तो चला गया जिसकी वजह से फिलामेंट अलग हो गया हुआ था। अब सूर्य स्वयं अपने से अलग हुए पदार्थ पर ज्वारीय शक्ति लगाने लगा और इससे इन ग्रहों से कुछ पदार्थ अलग हो गए और जो ग्रहों से पदार्थ अलग हो गए, जैसे मान लीजिए एक ग्रह था उस पर ज्वारीय शक्ति लगने लगी सूर्य की, तो उससे कुछ पदार्थ अलग हुए और वही अलग हुए पदार्थ आज के समय में उपग्रहों के रूप में हमें दिखाई दे रहे हैं। तो ये ज्वारीय परिकल्पना कहती है कि ग्रहों और उपग्रहों का निर्माण सूर्य की ज्वारीय शक्ति और उपग्रहों का निर्माण सूर्य की ज्वारीय शक्ति से और ग्रहों का निर्माण जो एक और तारा उपस्थित था उस तारे के ज्वारीय शक्ति के कारण सूर्य से अलग हुए फिलामेंट से होती है। इसके बाद हैरोल्ड जेफरीज महोदय ने इस परिकल्पना को संशोधित करने का प्रयास किया, क्योंकि इस परिकल्पना पे बहुत सारे आक्षेप उठाए जाने लगे कि ऐसा कैसे हो गया, फिलामेंट ग्रहों में कैसे बदल सकता है, इस तरह की बातें। तो जेफरीज महोदय ने कहा कि एक्चुअली ऐसा है कि आदिकाल में आदिकाल में जो तारे थे वो सिर्फ सूर्य और उसका एक आ, उसके साथ एक विशाल तारा ही नहीं था, बल्कि उस समय तीन तारे थे, कुल तीन तारे थे। ये जेफरीज महोदय कहते हैं। वो कहते हैं कि एक तो सूर्य था ही, सूर्य के निकट ही एक उसका एक और साथी तारा था, एक स्टार और था, और एक अन्य तारा जो कि बहुत विशाल था, अपने पथ पर भ्रमण कर रहा था, और उसका जो पथ था, उसका जो मार्ग था, वो सूर्य का जो साथी तारा था, सूर्य के साथ जो तारा था, उसके पथ से पथ के बीच में आ रहा था। एक बहुत बड़ा, बहुत मैसिव स्टार था जो कि अपने पथ पर जब गति कर रहा था तो उसके रास्ते में सूर्य का जो साथी तारा था उसका पथ आ रहा था और इस तरह से ये तारा आकर के सूर्य के साथी तारे पर या सूर्य के साथ जो तारा था उससे टकराया है। टकराने से अब यहां से बहुत सारे पदार्थ विखंडित हो गए और निकल गए और बाद में इन्हीं के समूहन से ग्रहों की रचना हुई। तो जेफरीज महोदय कहते हैं कि ब्रह्मांड में दो तारों के अतिरिक्त सूर्य का एक साथी तारा भी था, अर्थात कुल तीन तारे थे। और पास आता हुआ जो तारा था वो साथी तारे से टकरा गया, जिससे कुछ पदार्थ ब्रह्मांड में बिखर गया, जिससे ग्रहों की रचना हुई। इस टक्कर के परिणाम स्वरूप ही ग्रहों का घूर्णन एक निश्चित दिशा में होना प्रारंभ हुआ। यहां से इस बात का या इस आक्षेप का एक जवाब मिल जाता है जो कि ज्वारीय परिकल्पना पर लगाई जाती है कि आखिर ग्रह एक निश्चित दिशा में कैसे घूम रहे थे। तो जेफरीज महोदय ने इसका जवाब देने का प्रयास किया कि जब ये टक्कर हुई, उस टक्कर होने के क्रम में ही इस निकले हुए पदार्थ में विखंडन, निकले हुए पदार्थ में घूर्णन शुरू हो गया और इस घूर्णन के परिणाम स्वरूप ग्रह एक निश्चित दिशा में घूमने लगे। अब ज्वारीय परिकल्पना की भी अपनी कुछ संभाव, कुछ सीमाएं थी। जैसे ज्वारीय बल से निर्मित ग्रह सूर्य से इतनी दूरी पर नहीं हो सकते, बल्कि उन्हें पास होना चाहिए। कहा यह गया कि जो ज्वारीय शक्ति से जो ग्रह बन रहे हैं ये सूर्य से इतनी दूरी पर नहीं हो सकते जैसा कि हम आज देख रहे हैं। अब आपको पता ही है कि जो बृहस्पति है, जो बृहस्पति है वो सूर्य से कितना ज्यादा दूर है, सूर्य के व्यास से लगभग 500 गुना ज्यादा डिस्टेंस है। इसी तरह से बाकी ग्रह और दूर है, तो इतनी दूरी संभव नहीं है, सिर्फ ज्वारीय शक्ति से मटेरियल इतना दूर तक नहीं जा सकता है। फिर इस पर आक्षेप लगाया गया कि ब्रह्मांड के पिंड एक दूसरे से इतनी दूरी पर स्थित है कि उनका टक्कर होना संभव नहीं है। इस तरह से इतने बड़े-बड़े पिंड आकर के आपस में टकरा जाए, इसकी संभावना कम नजर आती है। इसके बाद बताया गया कि ग्रहों के कोणीय आवेग का प्रारंभ कैसे हुआ, इस बात का स्पष्टीकरण नहीं होता है। जो, जो एंगुलर मोमेंटम शुरू हुआ है ग्रहों में, जो वर्तमान में हम देखते हैं, ये कैसे हुआ, इसका कोई स्पष्टीकरण इस परिकल्पना में नहीं किया गया है। इस तरह से दो परिकल्पनाओं को मैंने आपके बीच में रखा। बाकी जो अन्य परिकल्पनाएं हैं इनको भी इसी तरह कुछ सीमित शब्दों में और कुछ आ, आ, सीमित आ, शब्दों के साथ और कंटेंट के साथ में इसको भी एक्सप्लेन करूंगा, जिससे अनावश्यक विस्तार ना हो और आपको इन सारी परिकल्पनाओं के बारे में भी एक सामान्य परिचय प्राप्त हो सके। अंत में इनको पढ़ने के बाद फिर हम जो आधुनिक परिकल्पनाएं हैं, बिग बैंग थ्योरी वगैरह, उनकी भी हम बात करेंगे। तो आज के इस सेशन में इतना ही। Thank you so much.